हेलो एवरीवन, तो आज हम बनाएंगे एक बढ़िया सी recipe जिसका नाम है badam puri। कोई भी त्यौहार हो या फिर घर में कोई भी फंक्शन हो तो ये recipe बिल्कुल परफेक्ट है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। Recipe बनाने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है फ्रेंड, प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस recipe को बनाने के लिए हमें यहाँ पे चाहिए आलमंड। मैंने यहाँ पे बारह आलमंड को इस तरीके से पानी में भिगो के रख दिया था। अब इसका जो छिलका है इसे हमें निकाल लेना है। बहुत ही आसानी से इसका, इसका जो छिलका है वो निकल जाता है। देखिए इस तरीके से आपको सारे छिलके निकाल लेनी है। अब इस बादाम को क्या करेंगे, मिक्सी में डालकर थोड़ा सा पानी इसमें डालेंगे और इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। इसको ग्राइंड करके देखिए इस तरीके से आपको बना लेनी है। इसे रख लेते हैं साइड में। उसके बाद एक बाउल ले लेंगे और उसमें हम लेंगे डेढ़ कटोरी मैदा। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ टेबलस्पून नमक। उसके बाद यहाँ पे ऐड करेंगे ऑयल या फिर घी, कुछ भी आप ले, ले सकते हो, फोर टेबलस्पून। घी पे बनाएंगे तो टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। अब इसे हम मोइन कर लेते हैं। अच्छे से आपको इसे मोइन कर लेना है, तभी आपका जो badam puri है बहुत ही खस्ता बनेगा। देखिए इस तरीके से आपको मोइन कर लेना है। उसके बाद जो हमने बादाम का मिक्सर बनाया था उसे धीरे धीरे करके आपको ऐड करना है, एक साथ आपको ऐड नहीं करना है क्योंकि हमें यहाँ पे एक टाइट डो बनानी है। देखिए धीरे धीरे इसी तरीके से आपको ऐड करते जाना है और इसे मिलाते जाना है। अभी सारे मिक्सचर जो है मैं धीरे धीरे मिलाते जा रही हूँ, आप देख सकते हो इस तरीके से। उसके बाद ये थोड़ा सा सूखा लग रहा था तो इसमें मैंने ऐड कर दिया फोर टेबलस्पून मिल्क। धीरे धीरे करके मिल्क को ऐड करना है और इसे मिला लेना है। देखिए बढ़िया सी टाइट डो हमारी बनके रेडी है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा हम ऑयल इस तरीके से लगा देंगे और इसे ढककर कम से कम दस से पंद्रह मिनट साइड में रख लेंगे। अब दस से पंद्रह मिनट हो चुका है और आप देख सकते हो हमारी डो कितनी स्मूथ भी हो गई है और ये बिल्कुल रेडी है। अब चलिए इसे थोड़ा सा हाथ से इस तरीके से हम गूँथ लेते हैं और उसके बाद इससे छोटी-छोटी लोइयां हम बनाएंगे। देखिए इस तरीके से आपको गूँथ लेना है और छोटे-छोटे लोइयां आपको बना लेनी है। देखिए इस तरीके से आप अपने हिसाब से लोइयां बना सकते हो। बस थोड़ा सा लोइयों को छोटा करना है आपको। अब इस डो से पूरे नौ लोइयां बन के रेडी है। अब इसे थोड़ा सा हम ढक लेते हैं और इसे साइड में रख लेते हैं। एक के बाद एक हमको बेलना है और इसे ढककर आपको रखना है, इसे आपको याद रखना है। धीरे धीरे करके हमें इसे बेलना है। अगर आपको बेलने में थोड़ी सी भी प्रॉब्लम हो रही है तो थोड़ा सा मैदा इसके ऊपर आप इस तरीके से डालकर बेल सकते हो। बहुत ही आसानी से ये बेल जाती है। एकदम पतला आपको जैसे रोटी की तरह बनानी है, लेकिन बहुत ही पतला, देखिए थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट ये दिख रहा है। बस इसी तरीके से आपको बेल लेनी है और इसके ऊपर हमें ऑयल या फिर घी कुछ भी आप ले सकते हो। इसे खस्ता बनाने के लिए इसे करना ज़रूरी है ये स्टेप को। बस अच्छे से ऑयल को हमने यहाँ पे लगा लिया है और धीरे से क्या करेंगे, इसे एक फोल्ड कर लेंगे। इसके ऊपर भी आपको थोड़ा सा ऑयल या फिर घी लगा लेनी है और दोबारा से इसे फोल्ड कर लेना है। और इसका जो साइड वाला पार्ट है आप देख सकते हो, इसे थोड़ा सा आपको हाथ से दबा देना है ताकि हम इसे जब फ्राई करें तो ये खुले ना। अब देखिए, अब क्या करेंगे, इसे एक छोटा सा लौंग है ना इसके बीच में लगा देंगे तो ये दिखने में बहुत ही बढ़िया लगता है फ्रेंड्स। देखिए इस तरीके से आपको दबा देनी है। आप देख सकते हो कितनी बढ़िया दिख रही है। बस इसी तरीके से और भी पूड़ियों को हमें बना लेना है। देखिए अभी चलिए इसे तलने की ओर। इसे तलने के लिए मैंने गैस पे पैन रख दिया और उसमें तेल ले लिया। तेल बहुत ज़्यादा गर्म बिल्कुल नहीं होना चाहिए। देखिए बहुत ही थोड़ा थोड़ा बबल इसके साइड से निकल रहा है। बस इसी तरीके से लो मीडियम फ्लेम पर ही आपको इसे तलना है, तभी ये बहुत ही खस्ता बनेगा। देखिए धीरे धीरे करके आपको इसे तलना है और इसका, इसको उलट पलट करके इस तरीके से आपको तल लेना है। एक बैच को बनाने में आपको कम से कम 9 से 10 मिनट लगेंगे और ये बहुत ही खस्ता बनेंगे फ्रेंड्स। तो चलिए इसका कलर भी बहुत ही बढ़िया आया है। एकदम लास्ट में आपको फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ा देना है ताकि ये बढ़िया सी क्रिस्पी भी बने और इसके ऊपर बढ़िया सी कलर आ जाए। तो चलिए इसे हम निकाल लेते हैं। आप देख सकते हो कितनी बढ़िया बनी है। हमारी फर्स्ट पेज का ये जो पूड़ियाँ हैं ना, ये बिल्कुल बन के रेडी है। इसे साइड में रख लेते हैं ठंडा होने के लिए और बाकी का भी फ्राई कर लेते हैं। अब चलिए चाशनी बनाते हैं। यहाँ पे पैन को गरम करते हैं और एक कटोरी यहाँ पे मैंने लिया है चीनी और आधा कटोरी पानी। इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब धीरे धीरे ये उबलने लगा है, देख सकते हो। और इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी केसर और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी ऐड किया है ताकि बढ़िया सी फ्लेवर आए और कलर भी बहुत ही बढ़िया दिखे। तो चलिए इसे मैं चेक करती हूँ। देखिए एक तार वाला चाशनी आपका होना चाहिए। अभी गैस का फ्लेम यहाँ पे मैंने ऑफ कर दिया है और उसके बाद ही हमें पूरियों को एक के बाद एक डालना है और उसे निकालना है। एक साथ ज़्यादा पूरी ना डालें, पर उसके ऊपर इस तरीके से आपको चाशनी डालनी है और थोड़ा सा उलट पलट करके आपको इसे निकालना है। मैंने दो ही पूरियाँ डाला है। अब इस पूरी को हम निकाल लेते हैं। देखिए बढ़िया सी ये चाशनी इसके ऊपर एक कोटिंग की तरह लग गई है। बस चाशनी का आपको ध्यान रखना है। धीरे धीरे करके सारी पूड़ियों को हमें धीरे धीरे करके इस तरीके से निकाल लेनी है।
अगर चाशनी आपकी पतली हो जाएगी तो ये जो पूड़ियाँ हैं ना, ये बिल्कुल नरम हो जाएंगी, बिल्कुल क्रिस्पी और खस्ता नहीं बनेगी। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि एक तार वाला चाशनी ही बनाएं। अब इसके ऊपर थोड़ी सी हमें आलमंड डाल देनी है ताकि ये दिखने में बहुत ही बढ़िया लगे। ये जब और भी ठंडा हो जाए ना फ्रेंड, तो बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में और बहुत ही कुरकुरी लगती है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस Recipe को आप ज़रूर ट्राई करिए, घर पे सबको खिलाएं और कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। आप देखिए इसका कलर भी बहुत ही बढ़िया आया है और एक मैं इसे आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि इतना क्रिस्पी बना है और इसका अंदर का टेक्सचर आप देख सकते हो, बिल्कुल चाशनी पी गई है, तभी भी ये बहुत ही क्रिस्पी है अभी। तो चलिए फ्रेंड्स, Recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा। Recipe अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।